There is a very big difference between doing what I like and doing what is needed.
बहुत बड़ा अंतर होता है वो करने में जो मुझे पसंद है और वो करने में जिसकी ज़रूरत है। जब आप वो करने लगते हैं जिसकी ज़रूरत है, तब कोई ऐसी चीज़ नहीं होती कि मुझे क्या पसंद है और मुझे क्या पसंद नहीं है। अगर आप बस इस एक चीज़ से ऊपर उठ जाते हैं कि मुझे कुछ पसंद है और कुछ पसंद नहीं है, अगर आप बस इस एक चीज़ से ऊपर उठ जाते हैं तो आपका नब्बे प्रतिशत आध्यात्मिक कार्य पूरा हो जाता है। बस इतना ही। क्योंकि कर्म, कर्मों को पैदा करने की मशीन, बंधन का आधार बस यही है। मुझे ये पसंद है, वो पसंद नहीं है, मुझे इससे प्यार है, उससे नफरत है। एक बार जब आप सृष्टि को इस तरह बांट देते हैं तो वो आयाम जिसे हम सृष्टि का स्रोत कहते हैं, वो आपकी पहुँच से बाहर हो जाता है। मैं चाहता हूँ कि आप ध्यान दिया करें, सभी बच्चे भी, ठीक है?
Hello?
आप सबको छोटी छोटी चीज़ों पर ध्यान देना चाहिए। एक घास का तिनका, एक पत्ता, एक चींटी।
You paid, you saw an ant.
आपने चींटी देखी? आपको एक चींटी को वाकई करीब से देखना चाहिए। जिसने भी ये चींटी बनाई है, जिसने भी ये चींटी बनाई है, उसने इसे बहुत ध्यान देकर बनाया है।
Meticulous attention.
या यूँ ही ठीक है, बस एक चींटी ही तो है। हम्म? आपको क्या लगता है? बहुत अच्छे से बनाया है? अच्छे से बनाया है कि नहीं? बहुत अच्छे से बनाया है, है ना? वास्तव में चींटी कमाल की है, बस एक टुच्ची सी चींटी नहीं है। अगर सृष्टिकर्ता, सृष्टि का स्रोत उतना ध्यान देने को तैयार है इस छोटी सी चींटी पर, तो आप कौन होते हैं ये तय करने वाले कि आपको क्या पसंद है और क्या पसंद नहीं है? हम इसे पसंद करते हैं, हम उसे पसंद नहीं करते। आपको कॉकरोच पसंद है? क्यों?
<laughs> Suppose
मान लीजिए मान लीजिए कि शिव कॉकरोच के भेष में आ जाते हैं, तो आप क्या करेंगे? नमस्कारम करेंगे आप?
<laughs>
लेकिन आपको यह कैसे पता चलेगा कि वो शिव हैं या बस एक मामूली कॉकरोच हैं? हम्म आपको कैसे पता चलेगा? पता नहीं। तो बेहतर होगा कि आप हर कॉकरोच को नमस्कार करें, क्योंकि किसे पता कि शिव कौन से वाले होंगे। ये बहुत आसान है। इस संस्कृति ने आपको यही सिखाया है। आप एक पेड़ को देखते हैं, ओह शिव। एक पत्थर को देखते हैं, शिव। एक कुत्ते को देखते हैं, शिव। गाय देखते हैं, शिव। क्योंकि आपको नहीं पता, आप नहीं जानते कि आज उनका क्या भेष है। बेहतर होगा कि हम चांस न लें, है ना? हम्म चांस न ही लें। कम से कम इंसानों से शुरुआत कीजिए। आप नहीं जानते कि वो आज किस रूप में आए हैं। हम्म है ना? मान लीजिए, क्या पता। इसीलिए आप जिसे भी देखें, क्योंकि क्या पता आज क्या रूप है। अगर आप इस तरह से हो जाते हैं तो कृपा आपके ऊपर बरसेगी, इसमें कोई शक नहीं है। आपको खोजने की जरूरत नहीं, आपको ईश्वर को या सत्य को खोजना नहीं पड़ेगा, यह खुद आपके ऊपर बरसेगा।